Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. So आज हम बात करने वाले हैं ministry of women and child development, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा internship कराई जा रही है। अगर आप इंटरेस्टेड हो, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, आप यहाँ पर देख ही रहे हैं ministry of women and child development, तो एक गवर्नमेंट के द्वारा आपको ये internship करने का मौका मिल रहा है, एक अपॉर्चुनिटी आपको दी जा रही है। एंड इसमें अगर हम बात करें तो आप per month ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ पर आपको दिया जा रहा है, बीस हजार हर महीने आपको यहाँ पर स्टाइपेंड दिया जाएगा। ये internship आप ministry of women and child development की ऑफिशियल साइट पर आएंगे तो वहाँ पर आप इसको देख सकेंगे। साथ में इसमें आपको, आप ऑल इंडिया में कहीं से भी बिलोंग करते हो, आ, किन एरिया से बिलोंग करना चाहिए वो आगे हम इसके नोटिफिकेशन में देखेंगे। आपका आना जाना यानी कि जो ट्रेवल रहेगा, जो भी आपका रहेगा वो भी आपको खर्चा दिया जाएगा। साथ में आपका रहना भी फ्री रहेगा, हॉस्टल फैसिलिटी आपको इसमें दी जाएगी रहने के लिए। एंड ये जो internship है ये करने के लिए आपको जाना होगा दिल्ली, ऑनलाइन internship नहीं है, आपको इसमें दिल्ली जाना होगा, वहां जाकर के आप ये internship कर सकते हैं। तो अपॉर्चुनिटी काफ़ी अच्छी है। एंड, uh, इसका जो नोटिस है आप ऑफिशियल साइट से इसका देख सकते हैं। अभी हम इसकी ऑफिशियल साइट पर ही हैं। एंड इसके जो आप, uh, व्हाट्स न्यू ऑप्शन में जाएंगे ना, तो यहाँ पर आपको internship programme आपको दिखेगा, internship programme for women students, scholars, social activities, activist and teachers. ठीक है, तो ये यहाँ पर हम ओपन करेंगे और इसका डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगा। जब आप इस लिंक को क्लिक करेंगे तो सारा जो इसका डिटेल नोटिफिकेशन है वो ओपन हो जाएगा। तो चलिए, मैंने डाउनलोड किया हुआ है पहले से, मैं ओपन कर लेती हूँ। सो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो नोटिस है ये उनतीस आठ दो हज़ार तेईस को यहाँ पर ये नोटिस आया हुआ है, internship programme for women students, scholars, social activists and teacher. ये हैं जो यहाँ पर एलिजिबिलिटी रखेंगे। ठीक है, कौन-कौन यहाँ पर एलिजिबल है। साथ में यहाँ पर बताया गया है कि आप किस एरिया से बिलोंग करते हो तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आप देखेंगे applications are invited from women students, scholars, social activists, teachers from non tier one cities, non tier one cities से हो या रूरल पार्ट से हो आप, इंडिया के जो रूरल एरियाज हैं, विलेज हैं, या, अ, इस तरह से अगर आप बैकवर्ड एरिया से बिलोंग कर रहे हैं या रूरल क्षेत्र से, गांव से आप, अ, बिलोंग कर रहे हैं तो आप इस internship programme के लिए एलिजिबल रहेंगे। और ये जो internship है, आपको अगर लगता है कि दिल्ली में पता नहीं हमको कितने टाइम तक रहना होगा, तो इसका जो ड्यूरेशन है वो टू मंथ है। दो महीने के लिए आपको ये internship दी जा रही है और दो महीने में ही आपको per month बीस हज़ार दिया जाएगा, मीन्स चालीस हज़ार यहाँ पर आपको स्टाइपेंड टोटल मिल जाएगा।
ठीक है, अब ये जो ड्यूरेशन है टू मंथ का है, तो ये स्टार्ट कब से होगा? तीन अक्टूबर से लेकर के तीस नवंबर तक आपका ये internship programme चलेगा। ओके, ये अक्टूबर एंड नवंबर, ये दो महीने आपका यहाँ पर रहेगा। The aspiring candidate for the internship program need to be enrolled in associated with any university, academic, non academic institute. अब यहाँ पर एक कंडीशन ये भी है कि अगर आप सोचें कि आप हाउस वाइफ हैं और आप इसमें अप्लाई करना चाहती हैं तो आप नहीं कर सकती। आपका किसी ना किसी कोर्स में, मतलब आप कोर्स कुछ ना कुछ एक्टिविटी या कुछ कोर्स आप कर रहे हैं, एडमिशन आपने है, वही यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। देखिए, enrolled associated with any university, academic, non academic institution, आपका कोई ना कोई प्रोग्राम या कुछ कोर्सेज आप कर रहे हैं वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब ये बताया गया है कि ये कोर्स क्यों कराया जा रहा है, ये प्रोग्राम क्यों रन किया जा रहा है, तो ये यहाँ पर हेल्प करने के लिए जो वुमेन students हैं, स्कॉलर्स हैं, जो रूरल क्षेत्र से बिलोंग करते हैं, गांव से है, उनको नॉलेज नहीं है, जानकारी नहीं है, तो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय में जब आपको ये internship दी जाती है तो आपको बताया जाता है कि यहाँ पर कौन-कौन से प्रोग्राम्स रन हो रहे हैं, चल रहे हैं, जिनसे आप बेनिफिट ले सकते हैं। एंड आपको ये जो जानकारी दी जाती है ये आप अपने एरिया में जाकर के, अपने क्षेत्र में जाकर के और भी लोगों को इसकी जानकारी दे सकें, जिससे कि जिनको इसकी नॉलेज नहीं है वो भी यहाँ पर ये जो प्रोग्राम्स हैं उनका फ़ायदा ले सकें, क्या-क्या फैसिलिटीज़ या क्या-क्या हेल्प गवर्नमेंट के द्वारा की जा रही है। सो ये यहाँ पर इनका उद्देश्य है। अगर हम बात करें एज की तो 21 से 40 साल के जो महिला कैंडिडेट हैं, महिला स्कॉलर्स या स्टूडेंट हैं, वो यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। ये आपको यहाँ पर लिंक दी गई है, ये गूगल फॉर्म की लिंक है, आप इसको क्लिक करेंगे तो आपके सामने गूगल फॉर्म ओपन हो जाएगा। उसमें कुछ बेसिक सी डिटेल्स आपको भरनी होगी, आपसे डिटेल्स मांगी जाएगी, वो आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। सेल्फ अटेस्ड जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह रहेंगे वो आपको यहाँ पर देने होंगे। ओके, एंड यहाँ पर अप्लाई करने की देखिए तीस है, उनतीस अगस्त को तो इसका नोटिस ही आया था, तीस अगस्त से एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए। आठ सितंबर इसकी अप्लाई करने की लास्ट डेट है। बहुत कम टाइम आपके पास बचा है, अगर आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। लेकिन ये अगर आप सोच रहे हैं कि ये सिर्फ एक ही मौका मिला था, इसके आगे आपको ये चांस नहीं मिलेगा, तो ऐसा नहीं है। साल भर को ये जो प्रोग्राम है internship, ये कराई जाती है। इसके पहले भी अभी टू मंथ की internship हुई थी, नेक्स्ट ये न्यू internship programme है जो अक्टूबर नवंबर के लिए, अभी जुलाई अगस्त की निकल गई है। तो अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं तो अच्छा है, या आप मेरा video बाद में देख रहे हैं, मींस इसके अप्लाई करने की जो डेट है आठ सितंबर के बाद देख रहे हैं, तो भी आपको टेंशन फ्री रहना है, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आगे इनके जो internship प्रोग्राम्स हैं इस तरह से ये चलते रहते हैं, तो आप अपडेट रहिएगा या फिर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जब भी कोई internship, अच्छी internship आती है या ऑनलाइन कोर्स एंड स्कीम्स, तो मैं video अपलोड करती हूँ। सो आप video को देखिए, लाइक कीजिएगा अगर आपको पसंद आए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को प्रेस कीजिएगा। ओके, अब यहाँ पर आप देखेंगे selected interns would be granted a lump sum stipend twenty thousand per month, बीस हजार पर मंथ। ओके, अब यहाँ पर जो इंटर्न है ये सिर्फ बीस इंटर्न यहाँ पर सिलेक्ट किए जाएंगे, तो एप्लीकेशन काफ़ी आएंगे। देखते हैं, अगर आपका नहीं होता है तो आप नेक्स्ट में ट्राई कीजिएगा। ओके, सो यहाँ पर आपको ये पूरा इंफॉर्मेशन दे दी है और फॉर्म में फॉर्म आप देखेंगे यहाँ पर application for scheme and internship with M W C D. तो ये यहाँ पर इस तरह से पार्ट ए पार्ट बी यहाँ पर दिया गया है। आप उस लिंक, ये जो आपको लिंक दी गई है ना, आप इसको क्लिक करेंगे, इस पर आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा, आप उसको फिल करके सबमिट कर दीजिएगा। सो, ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है वुमेन्स के लिए, वुमेन स्टूडेंट, इंटर्न्स के लिए, स्कॉलर्स के लिए। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इसमें अप्लाई कीजिए, टाइम कम बचा है। एंड ये video अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you.